Hello friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम जानने वाले हैं झारखंड के palamu district में कौन-कौन सी कॉलेजेस है और लगातार वीडियोस आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। लगभग सारे डिस्ट्रिक्ट्स को कोशिश कर रहा हूं मैं कवर करने की। और यहां पर बता दूं आपको एक आइडिया दे रहा हूं कौन-कौन सी कॉलेजेस हैं, उस पर फिर आपको डिटेल वीडियो भी मिल जाएंगी, कौन-कौन से कोर्सेज है यहाँ पर और कैसे एडमिशन होता है। फिर भी जो है जान लेना जरूरी है डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन से कॉलेज है, ताकि आपको एक आइडिया हो एडमिशन लेने के टाइम पे। पलामू की बात करें तो बहुत सारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं कॉलेजेस और यहाँ पर मोस्ट ऑफ कॉलेज अगर बात करें तो नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड देखने को मिलेगा। साथ में यहाँ पर जितने भी आपके नेबर डिस्ट्रिक्ट है, जैसे लातेहार हो जाए या यहाँ पर जो है आपको बता दूँ गढ़वा हो जाए, तो इसमें जो है आप देखेंगे नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी से ही एफिलिएटेड नॉर्मली आपको इन कॉलेजेस देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर जो है बात करें कौन-कौन सी है तो सबसे पहले देखिए जोत सिंह नामधारी वुमेन्स कॉलेज आपको देखने को मिलता है, जो कि मेदिनीनगर में है। बहुत पुराना है, एक तरह से देखा जाए तो अच्छी आपको एजुकेशन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर आप पलामू में रह के स्टडी करना चाहते हैं, वुमेन है, तो आपको यहाँ पर बिल्कुल आ, यहाँ इसे कंसिडर करना चाहिए। और यहाँ पर आपको बता दूँ यहाँ पर और भी कॉलेजेस हैं जो कि आप यहाँ एक्सप्लोर कर सकते हैं। आप पढ़ाई की बात करें तो ये जो है आपको अलग से प्रोवाइड करूँगा कोर्सेज कौन-कौन से हैं और कैसा आपको एजुकेशन यहाँ पर देखने को मिलता है। पर पुरानी बहुत है, नाम आपको यहाँ पर जानने को मिलेगा, काफ़ी एक अच्छा रिपुटेशन बनाकर रखा गया है, तो आप यहाँ पर बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं। बात करें यहाँ पर सेकंड कॉलेज तो देखिएगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सुखदेव साहे और जो है महेश्वरी साहे डिग्री कॉलेज, जो कि ताराहासी में है। यहाँ पर एक विलेज है, हो सकता है प्रोनाउंसिएशन यहाँ सही ना हो पाए, एक आप पर्टिकुलर रीजन में अलग प्रोनाउंसिएशन होता है। यहाँ पर जो है बात करें तो ये भी जो है एफिलिएटेड आपको देखने को मिलेगा नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी से। फिर आप देखें मजदूर किसान कॉलेज पानकी आपको देखने को मिलेगा। कोर्सेज की बताऊंगा आपको डिटेल में जब एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल कॉलेज को कवर करूंगा। यहाँ पर अगर सबकी बताने लगूँ तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। फिर भी यहाँ पर कोर्सेज आपको मिलती हैं, प्रोवाइड होती हैं। अगर आप पलामू में रहकर पढ़ना चाहते हैं तो इनको कंसिडर बिल्कुल कर सकते हैं। पर मैं कहूँगा एक्सप्लोर कीजिएगा, अगर आपको मौका मिले बाहर जाने का तो बिल्कुल बाहर के कॉलेजेस को देखिए, आप यूनिवर्सिटीज़ में जाने की कोशिश कीजिए। मजदूर किसान कॉलेज पानकी में है, यहाँ पर यह भी काफ़ी पुराना है, इसे भी आप कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको नॉर्मल जो जनरल कोर्सेज आपको देखने को मिलती है वो रहता है। फिर ए के सिंह कॉलेज जपला में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो है जपला में आप बता दूं यहाँ पर कॉलेजेस ज़्यादा तो नहीं, पर यहाँ पर आपको ए के सिंह कॉलेज देखने को मिलता है, जो कि एक एवरेज आपको प्रोवाइड कर देता है एजुकेशन। जनता शिवरात्रि कॉलेज आपको मेदिनी नगर में देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर जो है फेमस भी है। गुलाबचंद प्रसाद अग्रवाल कॉलेज आपको सदमा में देखने को मिलता है। फिर आपको जो है लक्ष्मी चंद्रवंशी कॉलेज रेहला में देखने को मिलता है। फिर संत तुलसीदास कॉलेज आपको सेम जगह में देखने को मिलेगा। फिर गणेश लाल अग्रवाल कॉलेज आपको मेदिनीनगर में देखने को मिलता है, मेदिनीनगर में। तो ये जो है नौ आपके कॉलेजेस हैं, और भी कॉलेजेस होंगे, अगर यहाँ पर होगा तो मैं अपडेट ज़रूर करूँगा। और बता दूँ नए नए कॉलेजेस बनते हैं और जब आप देख रहे होंगे बाद में तो यहाँ पर कुछ और कॉलेजेस भी बनेंगे, क्योंकि आपको बता दूँ झारखंड की आबादी जो है लगातार बढ़ रही है और कॉलेजेस भी आप देखें तो बहुत कम है ओवरऑल, इसलिए जो है यहाँ कहीं ना कहीं बाद में कॉलेजेस भी बनेंगे और अच्छा एजुकेशन सिस्टम भी होगा। जिस तरह से वक्त बीतेगा यहाँ पर अच्छी पढ़ाई स्टार्ट होगी। काफ़ी लोगों का यहाँ पर कमेंट रहता है, कंप्लेन रहता है कि अच्छे एजुकेशन प्रोवाइड नहीं करते, तो बिल्कुल आपकी बातों से एग्री करता हूँ। यहाँ पर जो है अगर आप देखें तो झारखंड में एक अच्छा एजुकेशन सिस्टम आपको देखने को नहीं मिलता। अगर आप बाहर से पढ़कर आ रहे हैं और कंपेयर करें आप स्टेट के कॉलेजेस को, तो यहाँ पर बहुत ही लो कैटेगरी और लो लेवल आप देखने को मिलेगा एजुकेशन सिस्टम। कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन लेट से रिस्ट्रिक्शन आपको नहीं देखने को मिलता, रिस्ट्रिक्शन नहीं देखने को मिलता कॉलेज वगैरह में ज़्यादा। तो ओवरऑल देखा जाए तो कहीं ना कहीं इस पर लाइक करती है, तो बाद में ये इम्प्रूवमेंट ज़रूर होगा। होप आपको समझ में आ गया हो। कॉलेजेस आपको पता हो, कुछ कमेंट हो तो बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं आप। कुछ कॉलेजेस रह गए हो तो वो भी आप बता सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा उन्हें पिन करने की। Thanks for watching, best of luck.